नमस्कार बच्चों, मैं संजीत एक बार फिर से आप सबों के बीच मैं एक स्टोरी लेकर आया हूँ जिसका टाइटल है In the Kingdom of Fools. पिछले पार्ट में हम लोग इस कहानी में देख चुके थे कि एक राजा है और उसने अपने साम्राज्य के सारे सिस्टम को उलट कर रख देता है, यानी डे को नाइट में बदल देता है और नाइट को डे में, है ना। यानी दिन वाले सारे काम जो है वो रात में किया जाता है उसके राज्य में और रात वाले सारे काम जो है वो दिन में किया जाता है। इसी दौरान उसके राज्य में जो है एक गुरु और उसका एक शिष्य आता है और वो इस व्यवस्था को देखकर बड़ा आश्चर्य करता है और गुरु जी जो रहते हैं वो जल्द ही समझ में आ जाता है उनको कि यह राज्य जो है वो मूर्खों का है और यहाँ रहना ठीक नहीं है। परंतु उनका शिष्य जो रहता है वो उस राज्य में ही रहना चाहता है, उसी सिटी में रहना चाहता है, क्योंकि वहाँ पे हर चीज़ की कीमत जो रहती है वो सिंगल डुड्डू रहता है, मतलब बहुत सस्ता रहता है। इस वजह से वो स्वार्थ में वहाँ रहना चाहता है। इसी बीच क्या होती है कि शहर में एक अमीर व्यापारी के घर पे एक चोर जो है वो चोरी करने के लिए जाता है। स्टोरी में हम लोग पढ़े थे ना बच्चों, याद है ना आपको? लेकिन जब वह चोरी का सामान लेकर घर से निकल रहता है, निकलते रहता है, इस दौरान उस घर की दीवार जो रहती है वो उस चोर के ऊपर गिर गया और जिससे उसकी मृत्यु हो जाती है। वह तो मर गया, परंतु उसका भाई जो है वो राजा के पास इसका कंप्लेन लेके जाता है और वो मुआवजा मांगता है कि मुझे मुआवजा मिलना चाहिए क्योंकि उस अमीर व्यापारी की दीवार की वजह से मेरा भाई की मृत्यु हो गई है, है ना। राजा को भी लगता है कि वाकई में यदि दीवार सही रहता तो इसके भाई की मृत्यु नहीं होती, भले ही वो चोरी क्यों ना कर रहा हो। लेकिन राजा के नज़र में वो चोर गलत नहीं था, बल्कि गलत कौन था? उस अमीर व्यापारी का दीवार, और वो अमीर व्यापारी जिसका दीवार जो था वो ख़राब रहता है। हम लोगों ने देखा था कि राजा उस अमीर व्यापारी को भी अपने दरबार में बुलाता है और उसे वो सज़ा की घोषणा करता है कि तुम्हें इसके लिए सज़ा दी जाएगी। अब हम लोग आज के स्टोरी में यहाँ से पढ़ने जा रहे हैं, है ना। लॉर्ड, यहाँ से हम लोग आज स्टोरी को देखेंगे। Lord said the helpless merchant, I did not put up the wall. राजा के सामने वो अमीर व्यापारी जो है वो गिड़गिड़ाता है। क्या गिड़गिड़ाता है कि I did not put up the wall, कि ये जो दीवार जो गिरा है उसे मैं नहीं बनाया हूँ, है ना, मैंने नहीं बनाया हूँ। It's really the fault of the man who built the wall. इसमें सारी गलती किसकी है? उस व्यक्ति की है जिसने इस दीवार को बनाया था।
He did not build it right, क्योंकि उसने इस दीवार को सही तरीके से नहीं बनाया। You should punish him, इसलिए यदि आपको सज़ा ही देना है तो आप सज़ा उससे दीजिए ना जिसने इस दीवार को गलत तरीके से बनाया। ठीक है, तो राजा को भी सही बात लगता है कि नहीं, वाकई में तो इसकी गलती नहीं है, गलती तो उसकी है जिसने इस दीवार को सही नहीं बनाया। इसी वजह से राजा जो है वो पूछता है कि who is that, कौन है वो, है ना। तो व्यापारी जो है वो जवाब दे रहा है, my lord this wall was built in my father's time, कि यह जो दीवार है जो गिरा है वो दीवार मैं नहीं बनवाया हूँ, बल्कि वो दीवार तो मेरे पिताजी के टाइम पे बना है। I know the man, और मैं उस आदमी को जानता हूँ जिसने इस दीवार को बनाया था। He is an old man now, अब वह आदमी कैसा हो गया है, बूढ़ा हो गया है। और ही लिव्स नियर बाय, और वह पड़ोस में ही रहता है, मतलब आसपास ही रहता है। The king sent out messengers, देख रहे हो आप लोग, the king sent out messengers to bring in the bricklayer who had built the wall. राजा जो रहता है वो अपने मैसेंजर्स को, अपने संदेशवाहक को, यानी अपने लोगों को भेजता है क्या करने के लिए, to bring in the bricklayer who had built the wall, मतलब उस कारीगर को जिसने इस दीवार को बनाया था उसे पकड़ कर लाने के लिए राजा अपने लोगों को भेजता है। They brought him tied hand and foot foot, है ना। और राजा के लोग जो रहते हैं उस कारीगर को कैसे लाते हैं, हाथ पैर बांध कर उसको लेकर राजा के पास आते हैं, है ना। आगे देखोगे लिख रहा है you there did you build this man's wall in his father's time. राजा उससे सवाल पूछ रहा है कि क्या तुमने इस व्यक्ति के पिताजी के समय क्या तुमने इसकी दीवार को बनाया था। तो वो बेचारा कारीगर जो है वो राजा के सामने झूठ तो बोल नहीं सकता, इसलिए वो कहता है yes my lord I did, कि हाँ महाराज मैंने बिल्कुल उसकी दीवार को बनाया था। ठीक है, जस्ट अ मिनट बच्चों, मैं थोड़ा सा हाइलाइटर ले लूँ। हम्म, तो राजा उससे सवाल पूछता है कि what kind of a wall is this that you built, कि तुमने किस प्रकार की दीवार बनाई थी, है ना। It has fallen on a poor man, कि वो जो दीवार जिसने तुम्हें बन, जिस दीवार को तुमने बनाया था वो दीवार जो है वो एक पुअर मैन के ऊपर, एक गरीब आदमी के ऊपर गिर गया, एंड किल्ड हिम, और वह बेचारा जो है वो मर गया। इसलिए you have murdered him, इसलिए उसके मर्डर का दोष जो है वो किसके ऊपर आता है, तेरे ऊपर आता है।
और we have to punish you by death, और इसी वजह से हम लोग तुम्हें मौत की सज़ा देते हैं। यानी राजा जो है अब दोषी उस रिच मर्चेंट को नहीं मानकर बल्कि दोषी किसे मान रहा है, उस ब्रिक लेयर को, उस कारीगर को जिसने उस खराब दीवार को बनाया था। अभी भी कहानी में बहुत ज़्यादा ट्विस्ट है, बस आप लोग बने रहो ना चैनल के साथ, बहुत मज़ा आएगा। Before the king could order the execution, execution का मतलब होता है सज़ा। राजा जो है वो ऑर्डर करता सज़ा देने की, उसके पहले ही the poor brick layer pleaded, वह बेचारा पुअर ब्रिक लेयर जो था, मतलब वो कारीगर जो था, वो प्लीडेड करता है, वो विनती करने लगता है। प्लीड मतलब विनती करना। Please listen to me, please आप मेरी बात सुन लो। Before before you give your orders, कि हे महाराज आप अपना आदेश देने के पहले एक बार मेरी विनती को तो सुन लीजिए। It's true कि ये बात सच है कि I built this wall, कि ये बात बिल्कुल सच है और मैं स्वीकार करता हूँ कि इस दीवार को मैंने बनाया हूँ। And it was no good, और ये बात भी मैं मानता हूँ कि ये दीवार जो मैं बनाया था वो अच्छा नहीं था। But that was because my mind was not on it, लेकिन इसमें मेरी कोई गलती नहीं है। यानी जिस समय मैं दीवार को बना रहा था उस समय मेरा दिमाग जो था वो ना कंसंट्रेट नहीं था। I remember very well, मुझे बहुत अच्छे तरीके से उस दिन की बात याद है। क्या बात होती है, क्या घटना घटी रहती है जिस वजह से उसका दिमाग जो है वो कंसंट्रेट नहीं रहता, उसका माइंड, है ना। तो देखो वो कहानी सुना रहा है, क्या कहानी है, बड़ा ही मज़ेदार कहानी है। लिख रहा है, a dancing girl who was going up and down that street all day with her anklets jingling, है ना। देखो वो क्या कह रहा है, कहानी क्या सुना रहा है कि जिस दिन मैं दीवार बना रहा था ना, उस दिन एक डांसिंग गर्ल जो थी, मतलब एक नाचने वाली लड़की जो थी, है ना, वो बार बार गली में आ रही थी, गोइंग अप एंड डाउन मतलब बार बार आ रही थी, जा रही थी, कहाँ पे, स्ट्रीट में मतलब गली में, और कैसे अपने पायल को झनकाते हुए, है ना, एंकलेट्स जिंगलिंग, एंकलेट्स का मतलब होता है पायल, है ना, जो लड़कियाँ या लेडीज लोग जो होती है वो पैरों में पहनती है ना, तो वही वो कहानी सुना रहा है कि मैं जिस समय दीवार को जोड़ रहा था उस समय क्या हो रहा था कि एक डांसिंग गर्ल जो थी, एक नाचने वाली लड़की जो थी, वो बार बार गली में अपने पायल को झनकाते हुए आ रही थी, जा रही थी। तो आप समझ सकते हो कि कोई नाचने वाली लड़की तेरे पास से भी बार बार आए और जाए तो तुम्हारा ध्यान कहाँ रहेगा, काम पे या उस लड़की पे, है ना। तो बिल्कुल बेचारा का भी ध्यान जो था वो उस लड़की पे चला गया।
And I could not keep my eyes और my mind on the wall, और इसी वजह से मैं अपने दिमाग को और अपनी आँखों को वॉल के ऊपर कंसंट्रेट करके नहीं रखा, है ना। वॉल I was building मतलब जो दीवार पे मैं, दीवार को मैं बना रहा था उस पर मेरा फोकस नहीं रह के मेरा फोकस कहाँ चला गया, लड़की के ऊपर, है ना। You must get that dancing girl, इसलिए आपको किसे सज़ा देना चाहिए, किसे पकड़ना चाहिए, उस डांसिंग गर्ल को। मतलब सारा गलती किसका, उस लड़की का। ना वो बार बार गली में आती जाती पायल छनकाते हुए, और ना मेरा ध्यान भटकता, और ना ध्यान भटकता तो मेरा दीवार ये ख़राब नहीं बनता। इसलिए मेरी दोष नहीं, ये गलती किसकी है, उस लड़की का, ठीक है। I know where she lives, और मुझे पता है कि वो लड़की अभी कहाँ रहती है, ठीक है। अब राजा को तो, राजा भी तो महान था, है ना। अब देखिए क्या लिख रहा है, you are right. राजा को क्या लगता है कि हाँ ये तो सही कह रहा है। The case depends, मतलब ये जो केस है वो बहुत ही गहरा केस है। We must look into it, और हमें अवश्य इसकी गहराई तक जाना चाहिए। It is not easy to जज सच कॉम्प्लिकेटेड केस। कॉम्प्लिकेटेड केस का मतलब होता है जटिल केस, है ना, कि हम लोग किसी भी ऐसे कॉम्प्लिकेटेड केस को आसानी से जज नहीं कर सकते हैं। Let's get that dancer wherever she is, इसलिए जहाँ कहीं भी वो डांसर है उसको पकड़कर लेकर आओ। यानी अब राजा किसे पकड़ने के लिए भेजता है, यानी राजा के नज़र में अब दोषी कौन हो गया है, वो डांसिंग गर्ल, है ना। तो देख रहे हो बच्चों, एक के बाद एक कहानी में क्या आ रहा है, ट्विस्ट आ रहा है। अभी बहुत सारे मज़े आएंगे, बस आप लोग स्टोरी से बने रहो। You are right, the case deepens, है ना, we must look into it, it is not, ये तो हो गया था ना, ये तो हो गया, ठीक है। नेक्स्ट पैराग्राफ में, हाँ, the dancing girl now an old woman, अब वो डांसिंग गर्ल जो थी अब वो भी क्या हो चुकी थी, बूढ़ी हो चुकी थी। Came trembling to the court, वो भी राजा के पास, राजा के दरबार में आती है। कैसे, ट्रैम्बल करते हुए, ट्रैम्बल मतलब कांपते हुए वो डर के मारे वो राजा के पास आती है, है ना। अब राजा उससे वही सवाल दोहराएगा कि did you walk up and down that street many years ago while this poor man was building a wall, did you see him. राजा जो है उससे पूछता है कि क्या तुम उस गली में कुछ सालों, कुछ साल पहले जो है वो बार-बार आ रही थी, जा रही थी, जिस समय ये पुअर मैन जो था वो एक दीवार बना रहा था, क्या तुमने इसे देखी थी, है ना।
तो डांसिंग गर्ल जो थी वो बूढ़ी हो चुकी है और अब वो झूठ नहीं बोलना चाहती है, इसलिए कहती है यस my Lord, कि हाँ महाराज, I remember it very well, कि हाँ मुझे वो दिन बहुत अच्छे तरीके से याद है कि ये आदमी जो है वो अपने दीवार को बना रहा था, है ना, और मैं बार बार गली में आ रही थी और जा रही थी, ठीक है। तो राजा को तो अब गुस्सा होगा। So you did walk up and down, इसलिए तुम बार बार आ रही थी जा रही थी, विथ your anklets jingling, बार बार अपने पायल को छनकाते हुए। You were young and you distracted him, और तुम उस समय कैसी थी, यंग थी, जवां थी, है ना, और तुमने इस आदमी के ध्यान को क्या कर दी, डिस्ट्रैक्ट कर दी थी। डिस्ट्रैक्ट मतलब कि तुम उस समय जवां थी, बार बार आ रही थी जा रही थी पायल को छनकाते हुए, और तुमने इसके ध्यान को क्या करके रख दी थी, भटका कर रख दी, है ना। So he built a bad wall, इसी वजह से इस बेचारे ने एक कैसा दीवार बनाया, बहुत ही ख़राब दीवार बनाया, ठीक है। चेंज करोगे पेज आप लोग, हाँ यहाँ से it has, just a minute, it has fallen on a poor burglar and killed him, और वो दीवार जो है वो एक बेचारे चोर के ऊपर गिर गया और वो बेचारा चोर जो है वो क्या है, मर गया, है ना। You have killed an an innocent man, इसलिए इसमें सारा दोष किसका है, तुम्हारा है। यानी कैसे राजा उसको दोषी मानता है कि न तुम यदि बार बार पायल को छनकाते हुए आती जाती तो न ही इस कारीगर का ध्यान भटकता, और न ध्यान भटकता तो न ही वो खराब दीवार बनाता, और न वो दीवार खराब बनाता, न वो गिरता, और न गिरता दीवार तो वो बेचारा चोर जो है वो मरता नहीं। इसलिए इसमें सारी गलती किसकी है, डांसिंग गर्ल की है ना। इसलिए you will have to be punished, इस वजह से तुम्हें क्या की जाएगी, पनिश की जाएगी, मतलब तुम्हें सजा दी जाएगी, ठीक है। अब वो भी कोई कहानी सुनाएगी, अभी तो कहानी में ट्विस्ट ही ट्विस्ट है, है ना, तो देखते रहो आप लोग। She thought for a minute and said, अब वो जो बेचारी डांसिंग गर्ल थी, अब वो तो बूढ़ी हो चुकी थी, वह भी कुछ पल के लिए सोचती है और कहती है my Lord wait, हे महाराज थोड़ा इंतज़ार कीजिए। I know, मुझे पता है, why I was walking up and down that street, कि मैं बार बार आ रही थी जा रही थी गली में, ठीक है, लेकिन मैं क्यों आ रही थी जा रही थी उसको भी तो आपको सुनना चाहिए, उसका कारण भी तो आप सुनिए, है ना।
देखो क्या कहानी सुनाएगी अब ये, ये भी एक कहानी सुनाएगी। I had given some gold to the goldsmith, है ना, कि मैं कुछ गोल्ड दी थी, किसे दी थी? गोल्ड स्मिथ को, मतलब एक सुनार को, है ना, to make some jewellery for me, ताकि वो मेरे लिए कुछ गहने बना के दे। He was a lazy scoundrel, लेकिन वो सुनार जो था ना, वो गोल्ड स्मिथ जो था वो बहुत ही आलसी था। He made so many excuses, और वो बहुत सारे बहाने बनाता था। Said he would give it now and he would give it then, वो बहाना कर रहा था मेरे साथ कि मैं अभी दूंगा बाद में, या फिर बाद में कहता था मैं बाद में दूंगा, है ना। And so on all day, और इसी वजह से वो मेरे को बहाना करते रहता, करते रहा कि अब दूंगा तब दूंगा, और ऐसा पूरा दिन भर करता रहा। और इसी वजह से he made me walk up and down to his house a dozen times, इसी वजह से मुझे उसे सुनार की घर जो है वो दर्जनों बार आना जाना पड़ा। तो इसमें मेरी कोई गलती नहीं है, गलती किसकी है? उस गोल्ड स्मिथ की है जिसने मुझे बार बार आना जाने, आने जाने पे क्या कर रहा था, मजबूर कर रहा था, ठीक है। That was when this bricklayer saw me, और उसी समय इस ब्रिक लेयर जो था वो उसने मुझे देखा था, इस कारीगर ने मुझे तभी वो मुझे देखा था, है ना। It's not my fault, इसमें मेरी कोई गलती नहीं है महाराज। My lord, it's the damned goldsmith's fault, इसमें सारी दोष किसकी है? उस सुनार की गलती है, मेरा कोई दोष नहीं है, है ना। यानी ये डांसिंग गर्ल भी अपने आप को बचाकर पतली गली से निकल ली। Poor thing, she is absolutely right, thought the king. राजा को भी लगा कि नहीं, ये जो है वो बिल्कुल सही करेगी, इसमें तो इसकी कोई गलती नहीं है, गलती तो उस सुनार की है। यदि वो टाइम पे इसका गहना एक ही बार में दे देती, दे देता तो इस लड़की को तो बार बार आना जाना नहीं ना पड़ता, है ना। वेइंग the evidence, evidence का मतलब होता है साक्ष्य या प्रमाण, प्रूफ, है ना। We have got the real culprit at last, कि अब हम लोगों को वास्तविक में जो दोषी है, रियल कल्प्रिट मतलब जो सच में दोषी है वो मिल गया। गेट the gold Smith, जाओ उस गोल्ड स्मिथ को पकड़ के लाओ। Wherever he is hiding at once, जहाँ कहीं भी वो छिपा होगा वो सुनार, उसे पकड़ कर ले आओ, ठीक है। The king bailiffs search for the goldsmith, राजा के जो सैनिक थे वो उस सुनार की क्या करने लगे, तलाश करने लग गए। Who was hiding in a corner of his shop, बेचारा सुनार जो था वो डर से कहा किया था भाई, तो अपने दुकान के कॉर्नर में क्या था, हाइड कर लिया था अपने आप को, यानी छिपा लिया था। When he heard the accusation against him he had his own story to tell. और जब उसको अप, अपनी सज़ा के बारे में पता चल गया था कि उसके खिलाफ आरोप है, उसके खिलाफ ऐसा ऐसा कहा आरोप लग गया है, तो वो अपनी भी एक कहानी बेटा वो रेडी करके आया था कि मुझे कौन सी कहानी सुनाना है। तो चलिए अब हम लोग किसकी कहानी सुनेंगे, सुनार की कहानी सुनेंगे कि वो गोल्ड स्मिथ क्या कहानी सुनाता है। तो देखिए बड़ा मज़ेदार है। My lord he said I am a poor goldsmith, कि मैं बहुत ही साधारण, बहुत ही बेचारा गोल्ड स्मिथ हूँ, बहुत ही सीधा साधा हूँ। It's true, ये बात सच है कि I made this dancer come many times at my door, कि ये बात सच है कि मैं इस डांसर को कई बार अपने घर पे बुलाया, मतलब कई बार आने जाने पे इसको मजबूर किया, लेकिन इसमें भी मेरी कोई गलती नहीं है। I gave her excuses, मैं इसके साथ बहाने किया। क्यों भाई? Because I could not finish making her jewellery, क्योंकि मैं इसके ज्वेलरी को पूरा नहीं कर पा रहा था। किसके पहले? Before I finish the rich merchant's order, क्योंकि मुझे इसके गहने के बनाकर देने के पहले मुझे उस रिच मर्चेंट के गहने को बनाकर देना था, है ना। यानी वो कहानी सुना रहा है कि मैं इसके गहने को पहले नहीं बना सकता था, मुझे सबसे पहले किसके लिए गहने बनाकर देना था, तो उस रिच मर्चेंट के लिए गहने बनाकर देना था। लिख रहा ना कि before I finish the rich merchant's order, कि सबसे पहले मुझे उस अमीर व्यापारी का गहना बनाकर देना था। क्यों? They had a wedding coming, क्योंकि उनके घर में क्या होने वाली थी, शादी होने वाली थी। And they would not wait, और ये वे लोग वेट नहीं कर सकते थे, इसलिए मुझे इसके साथ बहाना करना पड़ा। You know how impatient rich men are, आपको तो पता है कि क्या अमीर लोग जो होते हैं वो कितने इम्पैशेंट होते हैं, मतलब उनमें कोई धैर्य नाम का कोई चीज़ नहीं होता है। और इसी वजह से मुझे सबसे पहले उस अमीर व्यापारी का गहना बनाना पड़ा और इस लड़की को मुझे बार-बार आने जाने के लिए मजबूर करना पड़ा। ठीक है, यानी अब आप समझ में आ रहा होगा आपको कि अब रियल में दोषी कौन है राजा के नज़र में। अब राजा के नज़र में रियल दोषी कौन हो जाएगा? वो रिच मर्चेंट जिसने उस गोल्ड स्मिथ को गहने दिया था बनाने के लिए, है ना। तो पूछता है कि who is this rich merchant, कि वो अमीर व्यापारी कौन है। Who kept you from finishing this poor women's jewellery, जिसने तुम्हें इस बेचारी लड़की का गहने बनाने से रोका था, वो आखिर व्यापारी कौन है। Made her walk up and down, और जिसकी वजह से इस लड़की को बार-बार आना जाना पड़ा। और which distracted this bricklayer, जिसकी वजह से इस ब्रिक लेयर का ध्यान भटक गया। Which made a mess of his wall, और जिस वजह से उसने एक खराब दीवार बनाया। विच हैज़ now fallen, है ना। पेज को चेंज कर लोगे बच्चे।
और जो दीवार जो था वो अब क्या हो चुका है, गिर गया है। और just a minute, fallen on an innocent man, और वो दीवार जो है वो एक निर्दोष आदमी के ऊपर गिर गया, एंड किल्ड हिम, और जिस वजह से उसकी मृत्यु हो गई। Can you name him, क्या तुम मुझे उस अमीर व्यापारी की नाम बता सकते हो कि कौन था वो? The goldsmith name the merchant, तो गोल्ड स्मिथ जो था वो अपना जान बचाने के लिए उस अमीर व्यापारी का नाम बता दिया। And he was none other than, और जब उसने नाम बताया तब पता चलता है कि वो कोई दूसरा अमीर व्यापारी नहीं था, the original owner of the house whose wall had fallen, बल्कि वो अमीर आदमी व्यापारी वही था जिसकी घर में चोरी हुई थी और जिसका दीवार गिरा था और जिसके दीवार को गिरने से उस चोर की मृत्यु होती है। कुल मिला के वो बेचारा फंस गया। Now justice had come full circle, अब राजा कहता है कि न्याय जो है अब पूरी तरह से चक्र में आ गया, सर्कल में आ गया है। Thought the king back to the merchant, अब वापस राजा किसको पकड़वाएगा, उस अमीर व्यापारी को, है ना। When he was rudely summoned to summoned back to the court, राजा उसको फिर से समन करके मतलब बुलावा भेजता है कहाँ पर आने के लिए, कोर्ट में आने के लिए। राजा अपने दरबार में उसको पकड़ा पकड़वा कर लाता है। ही अराइव्ड क्राइंग, बेचारा रोते हुए आता है और कहता है it was not me but my father, कि मैं नहीं था बल्कि वो ऑर्डर कौन दिया था, मेरे पिताजी दिए थे, है ना। वही कह रहा है कि it was not me, हे महाराज मैं ऑर्डर नहीं दिया था इसको, इस सुनार को गहने बनाने के लिए, छोड़ दीजिए मुझे। कौन दिया था, तो मेरे फादर दिए थे। वही लिख रहा है who ordered the jewellery, है ना, कि मैं ऑर्डर नहीं किया था बल्कि कौन ऑर्डर किया था, मेरे फादर किए थे। He is dead, अब वो मर भी गया है। I am innocent, और मैं कैसा हूँ, बिल्कुल निर्दोष हूँ, इसलिए प्लीज़ आप मेरे को क्या कर दो, छोड़ दो, ठीक है। तो बच्चों आज की स्टोरी को भी हम लोग यहीं पे छोड़ देते हैं। अब आगे देखेंगे कि स्टोरी में नेक्स्ट पार्ट में क्या आखिर होता क्या है, किस प्रकार से राजा जो है वो न्याय करता है। तब तक के लिए बच्चों गुड बाय।